स्वागत है आपका PurePolitics में। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने एक बड़ा बोल्ड स्टेटमेंट दिया विभाजन विभीषिका दिवस, यानी कि जो बीजेपी 14 अगस्त को मनाती है विभाजन विभीषिका दिवस, जिस तरह से पार्टीशन हुआ आ, उसके आ, उस विभीषिका को याद करने के लिए उसमें योगी आदित्यनाथ ने कहा कि या तो पाकिस्तान का भारत में विलय होगा या फिर पाकिस्तान खत्म हो जाएगा। योगी आदित्यनाथ ने यह भी कहा कि किस तरह से Bangladesh में जो हिंदुओं के ऊपर अत्याचार हो रहा है वो एक तरह से 1947 की पुनरावृत्ति है, यानी कि जो 47 में हिंदुओं के साथ में हुआ, 10 लाख हिंदुओं को एक तरह से मैसेकर किया गया पाकिस्तान बनने के समय, उसी तरह से Bangladesh में उसकी पुनरावृत्ति हो रही है और हिंदुओं को बचाने की ज़रूरत है। अब ये सवाल है कि योगी आदित्यनाथ एक तरह से अगर देखें कि Bangladesh के मुद्दे पर बीजेपी के अंदर जो दो मुख्य नेता Bangladesh में हिंदुओं की रक्षा को लेकर मुखर हैं, उसमें एक तो शुभेंदु अधिकारी हैं जो पश्चिम बंगाल में विपक्ष के नेता हैं, बीजेपी के प्रमुख नेता हैं, उनका कंसर्न होना लाजमी है क्योंकि पश्चिम बंगाल की जो पॉलिटिक्स है आ, वो Bangladesh और वहाँ के जो शरणार्थी हैं वो उससे काफ़ी कुछ इन्फ्लुएंस्ड होती है। लेकिन योगी आदित्यनाथ क्यों Bangladesh में हिंदुओं की रक्षा को लेकर मुखर हैं और योगी आदित्यनाथ वही सब कुछ कह रहे हैं जो आरएसएस कह रहा है, तो इसके पीछे की पॉलिटिक्स क्या है ये समझते हैं PurePolitics में। पिछले दो महीनों में लोकसभा चुनाव के नतीजों आने के बाद आप देखें कि योगी आदित्यनाथ अपने को री इन्वेंट कर रहे हैं, यानी कि योगी रिटर्न की शुरुआत हो चुकी है, क्योंकि लोकसभा चुनाव में जिस तरह से बीजेपी की सीटें वहां पर कम हुई, उसके बाद योगी आदित्यनाथ के ऊपर काफ़ी सारे राजनीतिक हमले हुए। केशव मौर्य ने हमले किए, उन्होंने कहा कि संगठन सरकार से बड़ा होता है। कई सारे नेताओं ने ठीकरा फोड़ा कि योगी आदित्यनाथ की जो एडमिनिस्ट्रेशन थी, जो प्रशासन था, वो कहीं ना कहीं हार के लिए जिम्मेदार था। उसके बाद से अगर पिछले दो महीनों में देखें तो योगी आदित्यनाथ अपने जो हिंदुत्व ब्रांड या फिर जिसको कहें हिंदू हृदय सम्राट की जो इमेज है उसको री इन्वेंट करने के लिए लगातार एक के बाद एक एफर्ट कर रहे हैं। अब सबसे पहला उदाहरण देखें Bangladesh. Bangladesh के मुद्दे पर जिस तरह से वहां पर हिंदुओं और खास करके हिंदू टेम्पल के ऊपर अटैक हुए और जिस तरह से जो वहां की माइनॉरिटी कम्युनिटी हिंदू हैं उसकी सुरक्षा को लेकर तमाम कंसर्न जो जताए गए, उसको लेकर योगी आदित्यनाथ लगातार मुखर हैं। आरएसएस और वीएचपी, निश्चित रूप से आरएसएस और वीएचपी ने उसी स्टैंड को रेटिफाई किया है जो योगी आदित्यनाथ कह रहे हैं, यानी कि योगी आदित्यनाथ और आरएसएस दोनों इस मुद्दे पर एक ही पेज पर हैं। ये अलग बात है कि पश्चिम बंगाल में शुभेंदु अधिकारी भी इस मुद्दे को उठा रहे हैं, लेकिन पश्चिम बंगाल में शुभेंदु अधिकारी का उठाना लाजमी है क्योंकि पश्चिम बंगाल की पॉलिटिक्स के हिसाब से उस मुद्दे को उठाना, वहाँ पर हिंदुओं की रक्षा का मुद्दा उठाना, क्योंकि वहाँ पर जिस तरह से ममता बनर्जी की पॉलिटिक्स है उसके पैरेलल शुभेंदु अधिकारी अपनी पॉलिटिक्स को यानी कि हिंदुओं के मुद्दे को उठा करके अपने स्ट्रॉन्ग इलाके को मजबूत कर रहे हैं। लेकिन योगी आदित्यनाथ जो वहां से पश्चिम बंगाल से काफी दूर बैठे हैं, UP के मुख्यमंत्री हैं, वो हिंदुओं की मुद्दे को पश्चिम बंगाल और Bangladesh के जो मुद्दे हैं उसको उठा रहे हैं UP में। इसके पीछे की कहानी यह है कि जिस तरह से योगी आदित्यनाथ का जो हिंदू हृदय सम्राट का जो ब्रांड इमेज है वो इस लोकसभा चुनाव में एक तरह से दरका है, या फिर उनके ऊपर जिस तरह से बीजेपी के अंदर से हमले हुए हैं, या फिर एक जो लॉबी जो चाहती है कि आदित्यनाथ को, योगी को UP से हटा दिया जाए, उस लॉबी को काउंटर करने के लिए योगी आदित्यनाथ उस Bangladesh के मुद्दे के जरिए हिंदुओं के मुद्दे को उठा करके अपनी जो पोजीशनिंग है यानी कि हिंदू हृदय सम्राट की, उसको कंसोलिडेट कर रहे हैं। अब सवाल सिर्फ Bangladesh का नहीं है, या फिर विभाजन विभीषिका के दिन जो वो कह रहे हैं कि पाकिस्तान का या तो भारत में विलय हो जाएगा या फिर पाकिस्तान खत्म हो जाएगा, या फिर वो जिस तरह से कह रहे हैं जो Akhand Bharat का सपना, जो आरएसएस का सपना है, मोहन भागवत ये कई बार कह चुके हैं, उस बात को योगी आदित्यनाथ विभाजन विभाजन विभीषिका दिन के दिन रिपीट कर रहे हैं कि Akhand Bharat का सपना भारत का पूरा होगा। तो वो जो अपना हिंदुत्व का क्रेडेंशियल है उसको री इन्वेंट कर रहे हैं। Bangladesh के मुद्दों को अगर छोड़ दिया जाए तो पिछले दो महीनों में योगी ने जिस तरह से अपने हिंदुत्व कॉन्सोलिडेशन के लिए काम किया है, सबसे पहले उन्होंने क्या काम किया? सबसे पहले उन्होंने किया कि लखनऊ डेवलपमेंट अथॉरिटी जो जिन 1800 मकान को और कमर्शियल एरिया को उसने आइडेंटिफाई किया था कि इस पे बुलडोजर चलाना है, और वहाँ पर जब प्रोटेस्ट शुरू हुए लोगों को लगा कि उनकी सरकार है और जो हिंदुत्व के एजेंडे पर चलने वाली सरकार है, अगर वो हिंदुओं के घर तोड़ेगी तो ये तो बहुत ख़राब मैसेज जाएगा। योगी आदित्यनाथ ने तुरंत उस बुलडोजर एक्शन को रुकवाया वहाँ पे और उन घरों पर जिनके ऊपर लखनऊ डेवलपमेंट अथॉरिटी जिनको तोड़ने जा रहा था उनके ऊपर लगाम लग गई। दूसरा जो मुद्दा योगी आदित्यनाथ ने उठाया, आपने देखा कि किस तरह से कांवड़ यात्रा के दौरान योगी आदित्यनाथ ने मुजफ्फरनगर और उस पूरे इलाके में वहां पर जो एसएसपी ने एक डायरेक्शन दिया था कि सारे जो एस्टैब्लिशमेंट है, जो फूड ज्वाइंट हैं, उनको अपने अपना नाम लिखना होगा ताकि एक तरह से वो मुसलमान को कॉर्नर किया जाए, जो मुस्लिम कम्युनिटी के लोग बिना नाम लिखे हुए फूड ज्वाइंट चला रहे हैं और जिसमें कि नॉन वेज फूड भी मिलता है, वो कहीं ना कहीं आस्था के साथ कॉम्प्रोमाइज़ है। तो कहीं ना कहीं हिंदुत्व की कॉन्सोलिडेशन की जो पॉलिसी थी, जो स्ट्रैटेजी थी, योगी ने वहां पे भी खेला। ये अलग बात है कि बाद में सुप्रीम कोर्ट पे उस पर फटकार मिली और उन्हें वो फैसला वापस लेना पड़ा।
लेकिन योगी का जो मैसेजिंग था वो जनता तक जा चुका था। तीसरा जो फैसला उन्होंने लिया कि जिस तरह से आपने देखा कि एंटी कन्वर्जन लॉ को लेकर 2021 में जो बिल पास किया गया था, उसको फिर से जुलाई के महीने में उन्होंने और उसको स्ट्रिंजेंट बनाने के लिए उस कानून में संशोधन करने के लिए वो बिल प्रस्तुत किया, जिसके ज़रिए कि लव जिहाद की जो घटना है वो न हो सके। चौथा जो उन्होंने एक्शन लिया, योगी आदित्यनाथ जब 2017 में मुख्यमंत्री बने थे तो उन्होंने एंटी रोमियो स्क्वाड की शुरुआत की थी, यानी कि जो स्कूल कॉलेजेस के बाहर जो छेड़खानी के करने वाले जो लोग होते हैं उनको कैसे रोका जाए, उस घटनाओं को कैसे स्टॉप किया जा सके, उसके लिए एंटी रोमियो स्क्वाड की शुरुआत की गई थी। और बाद में उसकी काफ़ी आलोचना हुई कि वो जिस तरह से एक तरह से प्राइवेसी को भंग करने के लिए, क्योंकि वो जो स्क्वाड था वो पार्क में अगर कोई व्यक्ति बैठा हुआ है किसी भी लड़की के साथ में, उसको पकड़ लेते थे और उसको वो ले आते थे थाने में, तो उसकी काफ़ी आलोचना हुई और उसके बाद में योगी ने उस पर थोड़ी सी नरमी बरती और उस स्क्वाड को ठंडे बस्ते में डाल दिया था। अब फिर से योगी आदित्यनाथ ने उस एंटी रोमियो स्क्वाड को कहा है कि अपना काम करने के लिए, यानी कि जो वुमेन सिक्योरिटी है और महिलाओं की सुरक्षा स्कूल कॉलेजेस के आसपास में, उसको और कैसे स्ट्रेंथन किया जाए और इसके ज़रिए जो अपना हिंदुत्व का एजेंडा है उसको और कैसे प्रखर किया जाए, योगी उस मुकाम पे, उस रास्ते पर चल रहे हैं। इसी बीच में अब चूंकि उत्तर प्रदेश में 10 उपचुनाव होने हैं, बाई इलेक्शन होने हैं, और उन वो जो उपचुनाव हैं उसके जो नतीजे हैं वो एक तरह से तय करेंगे कि योगी आदित्यनाथ 2027 तक यूपी के मुख्यमंत्री बने रहेंगे या फिर उन्हें बीच में भी हटाया जा सकता है। अब योगी ने इसे एक तरह से अपना आ, क्या है कि प्रण बना लिया है कि उन बाईपोल में बीजेपी को जीत दिलानी है और इसलिए कई सारे असेंबली इलेक्शन का इंचार्ज के तौर पे वो खुद उसको मॉनिटर कर रहे हैं। और इसलिए अभी पिछले हफ्ते वो अयोध्या गए और अयोध्या में जिस तरह से उन्होंने सिंबल सिंबलिज्म की पॉलिटिक्स की, जिस तरह से राम मंदिर का जिक्र किया, जिस तरह से परमहंस थे उनकी मूर्ति के अनावरण के मौके पर उन्होंने कहा कि हिंदुओं को डिवाइड नहीं होना है, यानी कि जो कास्ट पॉलिटिक्स में जिस तरह से समाजवादी पार्टी ने लोकसभा के इलेक्शन में कास्टों को डिवाइड करके एक सफलता पाई है, उसमें उस भ्रम में, उस जाल में हमें नहीं फंसना है और हिंदुओं को यूनाइट होकर हिंदू कॉज के लिए हमें एक तरह से एकजुट रहना है। तो इस तरह की सिंबोलिज्म की जो पॉलिटिक्स योगी आदित्यनाथ पिछले दो महीनों में कर रहे हैं, अब उसके पीछे की रणनीति क्या है? उसके पीछे की रणनीति बहुत है। दो, पहली रणनीति ये है कि अगर सेंटर यानी कि Amit Shah और Narendra Modi का जो सेंटर है, बीजेपी का हाईकमान है, वो उन्हें हटाने की अगर कोई भी गलतफहमी या हटाने की कोई कोई कोशिश करता है तो उसके समानांतर योगी अपने को हिंदुत्व आइकन के रूप में अपनी जो इमेज है उसको और स्ट्रेंथन करके वो कहीं ना कहीं वो स्थिति पैदा करना चाह रहे हैं कि साथ ही वो जो अपने विरोधी हैं केशव मौर्य और जो तमाम ऐसे नेता हैं उनको भी एक मैसेज दे रहे हैं कि उन्हें हटाना इतना आसान नहीं है, क्योंकि वो एक हिंदुत्व के फायर ब्रांड नेता हैं और हिंदुत्व की आइडियोलॉजी से अगर बीजेपी भटकेगी तो कहीं ना कहीं बीजेपी का बड़ा नुकसान होगा, क्योंकि इस मुद्दे पर, जिस मुद्दे पर आरएसएस काफ़ी प्रखरता से, काफ़ी प्रमुखता से अपना स्टैंड रख रहा है Bangladesh के मुद्दे पर, उस मुद्दे पर कहीं ना कहीं योगी मुखर हैं। और एक ऐसे समय में जब बीजेपी का हाईकमान 303 सीट से घटकर 240 पर आ गया है, उसे आरएसएस के साथ लगातार पिछले एक महीने में चार से ज़्यादा बैठकें करनी पड़ रही है अपने मुद्दों को, ऑर्गेनाइजेशनल मैटर को सुलझाने के लिए, बीजेपी के नए अध्यक्ष की अपॉइंटमेंट को लेकर। वैसी स्थिति में योगी को एक तरह से बीजेपी हाईकमान हटाने की कोई भी ऐसी गफलत नहीं करेगा और शायद इस मौके को समझते हुए योगी अपनी पोजीशनिंग मजबूत कर रहे हैं। शंकर अर्निमेष, ThePrint. लेकिन आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, अपने कमेंट्स, अपने रिएक्शन लगातार हमें भेजते रहें।